है यहां पर हमें यहन दिया है और नेम एंड उसका नमबर दिया है इस इस नमबर नेम एंड नमबर तो यहां जितने होगे उतने नेम होगे सो और हमें यहां पर क्वेरी दिये अभी इसमें सर्च करना है अंकल स्याम यहां पर प्रेजेंट है इसमें अगर प्रेजेंट है तो अंकल स्याम है उसका नमबर यहां पर प्रेंट करना है नेक्स्ट में क्या दिया है क्वेरी में अंकल टॉम अंकल टॉम यहां पर प्रेजे एक हाई सोस का नमबर है रही इक्वल्स टु नमबर और हमें है स्ट माम का यूज करना है आप कि तो लेट शीक फर्स्ट अब अल अम हमें यहां पर यहां पर यहां पर दिया है और इसको हैस्ट मैंप में स्टोर करेंगे so input के लिए scanner object बनाना पड़ेगा scanner scn equals to new scanner system.in अभी n user से लेना पड़ेगा int n equals to scn.next int अभी a string and mobile number integer user से लेना है three times so for int i equal to 0 से लेकर i is less than n i plus plus first of all string name equals to scn.next यहापे next नहीं ले सकते क्योंगी यहापे name में space है तो next नहीं लेना पड़ेगा यहापे string के लिए next line और अगर next line यहापे use कर रहे है तो इसके पहले भी next line यहापे आना चाहिए इधर so next line use करते समय याद रखे इसके पहले next on हमें mobile number user से लेना int mobile equals to scn.next int इसके नव अब हम इसे hash map में store करेंगे so hash map बनाएंगे यहापे hash map of string comma integer hcm equals to new hash map of string comma integer हम में आड कैसे करते हैं hm.put of name comma mobile यहापे key value store करेंगे hash map में keys name and values mobile so अभी यह तो store हो जाएगी अभी हमें query दिए है so query query की number समय नहीं दिया है means कितने भी query हो सकते हैं so यहापे हम क्या करेंगे यहापे देखेंगे while scn.has next has next क्या करेंगा जब तक यह input आते जाएगे उनको सारे को accept करेंगा यहापे इन्पूट क्या आएगा हम एक query में this is string so string n name equals to scn.next line यह query हम आप भी user से ले रहा है scn.next line है so इसके उपर scn.next int है so यहापे भी हमें scn.next line लिखना पढ़ेगा so अभी user से query ले रहे अभी hash map में present है कि नहीं वह देखना पढ़ेगा so if hm.contains contents key name की क्यों लिख रहा हो क्योंकि हमने name को as a key store किया है hash map so hm.contains key in that case what we have to do अगर ankle से हम यहापे present है तो क्या कर प्रिंट करना है ankle sam equal to mobile number so यहापे प्रिंट करेंगे system.out.println name plus equals to उसके corresponding key hm.get of name so this will give us corresponding key else अगर यह input यहापे present नहीं है तो क्या करना है uncle tom present है क्या नहीं है so in condition में not found को print करना है so system.out.println यहां यहापे अन्ट फॉ। यहां पर काहाएस क्या देखिए गे तो first of all थो में यह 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 दिया था विसे यह यह user से लेंगे yes and dot next in next one name and number name and number name and number so in common key values pair में store करेंगे hash map में let's see this is our hash map so Sam equals to number 999 dash dash then Tom equals to 111222 and so on Harry equals to 12299 dash so I say hash map में store होगा this is key this is value so string first of all uncle Sam user से लेंगे and mobile user से लेंगे यहाँ पर इस दोना उस्ट्रिंग में स्पेस से इसलिए हाँ पर sn.next line उसके है next line उसके रहा है तो पहले भी sn.next line होना चाहिए तो यहाँ पर sn.next line लिया यह देन अभी हैस मैप में पूट के आए now name and number so store होएंगे सारे तो इस त्री ओल और स्टोरिंगे हैस में next one is queries दिये तो queries कितने भी हो सकते हैं इसलिए यहाँ पर मैंने यहाँ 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 कर लेगा और जब भी इनपूट खतम हो जाएगे तब वाई लू तरम नित्क होगा तो यह सेंड़ यहाँ इन यहाँ जाएगा अंकल सेंड स्ट्रीग इनम इस ओल दिया जब दो नेच्ट लाइगा नेक्स हम चेक करेंगे हम.com दोट कंटेंस की नेम कैंश मैप में सम नाम अंकल सम नाम की प्रजेंट एक आई है है तो इन दिस इन देट केस्ट वी विल प्रेंट नेम एंड इट्स कर्रस्पांडिंग वैल्यू सो अंकल स्यम इक्वल्स टू नमबर नेक्स टोन अभी अगें वह लूप एक्जिगूट होगा अभी देखेंगे क्या आगे इन्पुट है तो आगे इन्पुट आएगा अंक टॉम सो अगेन इसको लेंगे अंकिल टॉम अभी देखेंगे क्या अंकल टॉम प्रेजेंट है नहीं है क्योंकि यह पर टॉम था अंकल टॉम ठाक क्या नहीं था तो इन्दैट केस्ट वी वील प्रेंट नॉट फाउंड next one Harry Harry present है क्या हाँ है यहाँ पर देख सकते है तो उसके corresponding number लिखेंगे Harry and उसके corresponding number या chump.get so again उसके बाद कौन सा भी input नहीं है so while loop will be terminated so in this case we can in this way we can solve now let's run this code run OCHUKAYA MAKA code, submit the code submit me OCHUKAYA so in this way we can solve this question so if you want this code I will give the link of the code in the description from there you can see in this code